चौदह जून, बड़ा मंगलवार, अद्भुत संयोग। ज्येष्ठ बट पूर्णिमा, चुपचाप यहाँ फेंकें थोड़े से चावल, छप्पड़ फाड़ पैसा आएगा घर में। दोस्तों, ज्येष्ठ मास में आने वाली पूर्णिमा का हिंदू धर्म में बड़ा महत्व है। इस दिन गंगा स्नान करने से व्यक्ति के सभी पाप नष्ट होते हैं। माना जाता है कि इस दिन भगवान लक्ष्मी नारायण का पूजन करने से मनचाहा वरदान प्राप्त होता है। इस दिन वट सावित्री का व्रत भी रखा जाता है। यह व्रत सुहागिन महिलाएँ अपने पति की लंबी आयु और सफलता की कामना से परिवार की सुख समृद्धि के लिए करती हैं। Jyeshtha Purnima का व्रत करने से भगवान लक्ष्मी नारायण के साथ ही पितृ भी प्रसन्न हो जाते हैं और पितरों को मुक्ति मिलती है। इस दिन पितरों के निमित्त श्राद्ध तर्पण करने का भी विधान है। Jyeshtha Purnima के दिन रात्रि में चंद्रमा को अर्घ अवश्य ही देना चाहिए। ऐसा करने से माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और चंद्रदोष दूर होता है। पारिवारिक रिश्ते अच्छे होते हैं और घर में सुख समृद्धि आती है। इस दिन भगवान सत्यनारायण की कथा का श्रवण करने मात्र से ही जीवन में चली आ रही कष्ट दूर होते हैं। इस बार के इस Jyeshtha Purnima के दिन कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं। इस दिन सर्वार्थ सिद्ध योग और अमृत सिद्ध योग भी बन रहा है। पूर्णिमा की तिथि भगवान विष्णु जी को और माता लक्ष्मी जी को प्रिय है। पूर्णिमा की तिथि के दिन भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी बहुत ही प्रसन्न मुद्रा में रहती हैं। इस बार यह Jyeshtha Purnima चौदह जून दिन मंगलवार को पड़ रही है। जी हाँ दोस्तों, इस दिन सत्यनारायण की कथा भी सुनना बहुत ही शुभ माना जाता है। ऐसा करने से पापों से मुक्ति मिलती है। पूर्णिमा की तिथि माता लक्ष्मी को अत्यधिक प्रिय होती है। पूर्णिमा तिथि के दिन कुछ खास उपाय करने से जीवन में माता लक्ष्मी की विशेष कृपा होने लगती है। आर्थिक समस्याओं से भी छुटकारा मिलता है। पूर्णिमा तिथि पर भगवान श्री हरि विष्णु और शिव जी का पूजन किया जाता है। साथ ही इस दिन माता लक्ष्मी की पूजा की जाती है और इस दिन चंद्रदेव का भी खास तौर पर पूजन किया जाता है। दोस्तों, पूर्णिमा तिथि भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी को समर्पित है। पूर्णिमा पर भगवान सत्यनारायण का पूजन भी किया जाता है। पूर्णिमा तिथि पर भगवान विष्णु माता लक्ष्मी का पूजन करने से भगवान विष्णु माता लक्ष्मी की कुछ खास कृपा सभी प्रकार के कष्टों से छुटकारा दिलाती है। माना जाता है कि पूर्णिमा की रात्रि को माता लक्ष्मी जी धरती पर भ्रमण करती हैं। ऐसे में पूर्णिमा की रात्रि पर भगवान विष्णु माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए जो पूजा व उपाय किए जाते हैं, वे बहुत ही जल्दी शुभ फल प्रदान करने वाले होते हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको पूर्णिमा पर करने वाला एक बहुत ही खास और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं। दोस्तों, शास्त्रों में बताया गया ये बहुत ही आसान और असरकारक उपाय है। इस उपाय को करने से धन की देवी माता लक्ष्मी कृपा से घर में सुख समृद्धि बनी रहती है, धन संबंधी समस्याएँ दूर होती है, छप्पड़ फाड़ के पैसा आता है घर में और घर में माता लक्ष्मी का स्थिर वास होता है। माता लक्ष्मी कृपा से साथ ही साथ सभी सकारात्मक शक्तियों का आशीर्वाद प्राप्त होता है और भगवान विष्णु जी की कृपा से आपके घर में धन धान की बरकत होती है। दोस्तों, इस उपाय को सही प्रकार से करने के लिए आप हमारे इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, हम सभी धन कमाने के लिए दिन रात कड़ी मेहनत करते हैं, कई प्रयास करते हैं, लेकिन फिर भी इसमें सभी व्यक्ति को सफलता नहीं मिल पाती। कई व्यक्तियों को धन प्राप्ति के स्रोत मिल जाते हैं, घर में पैसा भी बहुत आता है, लेकिन पैसा है कि टिकता ही नहीं है। कोई ना कोई धन संबंधित समस्या हमेशा बनी रहती है। ये समस्या उन घरों में होती है जहां माता लक्ष्मी का वास नहीं होता। इस समस्या को दूर करने के लिए आप धन की देवी माता लक्ष्मी को अपने घर में आमंत्रित करें। वैदिक काल से ही मानता है कि धन की देवी महालक्ष्मी पूर्णिमा के दिन धरती पर भ्रमण करती हैं। माता लक्ष्मी को आमंत्रित करने के लिए इस खास उपाय को करिए। सबसे पहले तो आप पूर्णिमा तिथि के दिन नहा धोकर सूर्योदय से पहले निवृत्त हो जाएं, यानी कि नहा धोकर स्वच्छ वस्त्र धारण कर लें। फिर पूजा स्थान पर आप माता लक्ष्मी जी की फोटो और तस्वीर के सामने आप यानी कि वहाँ पर साफ सफाई करें और गंगा जल से छिड़काव करें। फिर आप एक शुद्ध दीपक जलाएं। दीपक जलाने के बाद फिर आप एक पात्र में कटोरी में थोड़े से चावल ले लें। चावल लेने के बाद फिर आप थोड़े से पिसी हुई हल्दी ले लें और शुद्ध जल रख लें। माता लक्ष्मी का पूजन करें और ओम महालक्ष्मी देवो नमो नमः इस मंत्र का जाप करें, पूजा करें। फिर आप इस चावल में थोड़ी सी हल्दी मिला लें और आप चावल में हल्दी मिला के थोड़ा सा उसको गीला कर लें हल्का सा। फिर आप उसी चावल को माता लक्ष्मी जी के चरणों के पास रख रख दें और चरणों के पास रखने के बाद फिर आप माता लक्ष्मी के मंत्र का ओम महालक्ष्मी देवो नमो नमः इस मंत्र का जाप करें। फिर इस चावल और हल्दी से मिले हुए युक्त इस चावल को आप थोड़ा सा उठाएं अपने दाहिने हाथ में और इसे ले जाकर अपने अलमारी पे चुपचाप यानी कि फेंक दें। दूर से ही आप फेंक दें और डाल दें। ऐसा करने से आपके घर में धन संबंधित समस्याएं खत्म हो जाएंगी। छप्पर फाड़ पैसा आएगा आपके घर में। अलमारी सदा तिजोरी आपके धन से भरी रहेगी। माता लक्ष्मी की कृपा से कभी भी धन की कमी नहीं होगी। दोस्तों, चावल पूर्णिमा के दिन दिन चावल का दान भी करना श्रेष्ठ माना जाता है। इससे माता लक्ष्मी अति प्रसन्न होती हैं। चावल की चाहे तो आप थोड़ी सी खीर बना के माता लक्ष्मी को भोग जरूर लगाएं। पूर्णिमा तिथि के दिन चावल की खीर बनाकर अगर माता लक्ष्मी जी को आप भोग लगाते हैं तो माता लक्ष्मी की कृपा से आपके घर में छप्पड़ फाड़ पैसे आएंगे और आपके घर से सभी कष्ट दूर हो जाएंगे। दोस्तों, वैसे भी आप थोड़े से चावल ले लें और आप यानी कि 21 दाने चावल ले लें, साबुत चावल ले लें और माता लक्ष्मी के चरणों के पास रख दें और फिर आप इस चावल को आप अपने दाहिने हाथ में लेकर माता लक्ष्मी का स्मरण करते हुए आप अपने तिजोरी पर जाकर चुपचाप फेंक दें। ऐसा करने से आपके घर से सभी प्रकार के कष्टों से छुटकारा मिलता है। और दोस्तों, ये चावल और हल्दी जो आपने मिलाया हुआ है, थोड़ी सी हल्दी इस चावल में इस चावल को आप अपने घर के पूरे दरवा, पूरे घर के दरवाजे पर, पूरे घर के कमरे पर छिड़काव करें तो निगेटिविटी दूर होती है घर से, यानी कि जो गलत एनर्जी है वो आपके घर से बाहर निकल जाती है और सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है। चावल माता लक्ष्मी को बहुत प्रिय है, इसलिए पूर्णिमा तिथि के दिन चावल का ये उपाय जरूर करना चाहिए सभी भक्तों को। दोस्तों, वैसे भी आप यानी कि थोड़े से एक मुट्ठी चावल ले लें और चावल लेने के बाद आप इसे माता लक्ष्मी के चरणों के पास आप यानी कि छिड़क दें, अपनी मनोकामना बोलते हुए आपके जीवन के सभी कष्ट दूर हो जाएंगे और आपको मन चाहा हर प्रकार के कष्टों यानी कि मन चाहे मुरादे और सपने आपके पूरे होंगे और सुख समृद्धि हमेशा जीवन में बनी बनी रहेगी। दोस्तों, चावल को आप एक मुट्ठी चावल ले लें, जो आपने उनके चरणों के पास ये एक मुट्ठी चावल रखा है माता लक्ष्मी के पास, इसे आप लाल या फिर पीले कपड़े में बांध के पोटली बना लें और पोटली बनाने के बाद माता लक्ष्मी के स्मरण करते हुए आप अपने तिजोरी धन के स्थान पर ले जाकर रख दें तो आपको कष्टों से छुटकारा मिलेगा, धन लाभ होगा, हमेशा आपके जीवन में धन संबंधित समस्याएं दूर होंगी। लेकिन आपको साबुत इक्कीस दाने चावल लेकर और माता लक्ष्मी के स्मरण करते हुए अपनी अलमारी पर फेंक दें, डाल दें, तो ऐसे में धन संबंधित समस्याएं खत्म हो जाती है। व्यापार स्थल पर दिक्कत है तो व्यापार स्थल पर आप यानी कि जाकर डाल दें तो वहाँ पर भी तरक्की होने लगेगी। नौकरी की चाहत है तो अपने पर्स में डाल के लेकर जाएं तो विशेष लाभ होगा। यानी ये चावल का ये अद्भुत उपाय जो आपके कष्टों से और गरीबी को दूर करेगा, छप्पड़ फाड़ बरसेगा पैसा घर में, माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी। तो दोस्तों, ये उपाय जरूर करिएगा। कमेंट में लिखे जय माँ लक्ष्मी, साथ ही वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।